आज का टॉपिक है Format painter का यूज, यानी कि Format painter को किस तरीके से यूज किया जाता है। यहाँ आपको मैंने मैटर कुछ टाइप किया हुआ है जिस पर काफ़ी सारी कमांडें मैंने लगा दी हैं। Bold, italic, underline, red colour किया हुआ है, लैंग्वेज चेंज किया है, साइज भी चेंज किया हुआ है। यहाँ पर मैं ये चाहता हूँ कि जो कमांड इसमें लगी हुई है, नीचे वाला जो मैटर है to make your document, same उसी के अंदर वो सारी कमांडें आ जाएं, यानी कि ऑटोमेटिक ही अंडरलाइन, बोल्ड कलर, इटालिक सब कुछ सेम इसके अंदर आए। तो आप एक चुटकी में Format painter के द्वारा यूज कर सकते हैं। तो किस तरीके से करेंगे इसको, आइए देखते हैं। सबसे पहले आपको जिसका कलर बोल्ड इटालिक यानी कि सेम फॉर्मेट चाहिए उसको या तो आप सेलेक्ट कर लें या किसी भी मैटर के अंडर उसको क्लिक कर सकते हैं। जैसे मैं आपको सेलेक्ट करके दिखाता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे Format painter, आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एक ब्रश टाइप का एक नज़र आएगा। अब इस ब्रश से जिस मैटर को आप सेलेक्ट करेंगे वही सेम उसमें स्टाइल ऑटोमेटिक आ जाएगी। तो आपने देखा Format painter कितने कमाल का है और इसको किस तरीके से हम एक एडवांस ट्रिक से भी यूज कर सकते हैं। अभी आपने देखा कि जैसे मैंने Format painter लिया, एक बार क्लिक किया, ऑटोमेटिक वो हट गया। एक बार मैं आपको प्रैक्टिकल और करके दिखाता हूँ। देखिए, ये मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ से मैंने Format painter लिया। जैसे ही मैं इसको सेलेक्ट करूँगा, जो एरो के साथ में जो ब्रश नज़र आ रहा है वो ऑटोमेटिक यहाँ से हट जाएगा, यानी कि क्लोज हो जाता है। अब मैं चाहता हूँ कि ये बार बार ना हटे और ऑटोमेटिकली हम फास्ट काम उसको कर सकें। तो यहाँ पर आपको मैं दो हेडिंग फास्ट करके दिखाऊंगा। तो आपको क्या करना है, जिस मैटर को आपको लेना है सेलेक्ट करना है, सेम उसी तरह Format painter पर जाना है और Format painter पर आप देखेंगे यहाँ पर सिंगल क्लिक नहीं करना है आपको, यहाँ पर उस पर डबल क्लिक करना है। माउस से डबल क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ब्रश सेम दिखाई दिया हमें, जिसको मैंने मैटर को सेलेक्ट किया तो आपने देखा अब Format painter कमांड उस पर से नहीं हटी। फिर वापस मैं इसी को सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो आप देखेंगे हम कितनी बार भी उस मैटर को सेलेक्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक वो कमांड नहीं हटेगी। तो सिंगल क्लिक और डबल क्लिक में आपको डिफरेंट नज़र आएगा। ये एडवांस ट्रिक के द्वारा आप इसे यूज कर सकते हैं।
यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि Format painter की शॉर्टकट की भी हाईलाइट नज़र आ रही है, बट ये शॉर्ट की यहाँ पर अप्लाई नहीं होती है। आप करके देखिएगा, ये अप्लाई नहीं होंगी। इसी वजह से मैंने आपको वीडियो के माध्यम इसको Format painter को समझाया है। सिंगल क्लिक यानी कि बार बार हटेगा और डबल क्लिक से वो Format painter कमांड नहीं हटेगी। आपको वीडियो अच्छी लगती है लाइक ज़रूर करें और कमेंट के द्वारा बताएं, जिससे कि मैं आपको और अच्छी बेहतर वीडियो बनाता रहूं। Thank you.